प्राजन स्टाड़ करने बारे हैं Surveying 1 में Leveling Connects Lecture तो हमने last lecture में डिस्कस किया था Adjustment of Leveling Instruments Temporary Adjustments के बारे में देखा Permanent Adjustment क्या होती है इसके बारे में जाना हमने तो आज हम स्टाड़ करने बारे हैं जो हमारे Adjustment के बाद Staffman और जो Levelman रहता है क्यों कौन सी बाती है जो ध्यान में रखनी होती है क्या instructions है Staffman के लिए और Levelman के लिए जो Level Levelman रहता है हमारा कोई भी Observations को Observe करने के लिए तो इक है करके हम Points-wise हमने इसको दिसक्स करेंगे instructions for Staffman तो क्या instructions रही ही जब Staffman के बात रही है Staffman तो है वो एक staff को Staff कहीं तरह के हमने Staff के बारे में जाना जैसे हमारे Targets staff होते है Self Reading staff होते है तो अलगले तरह के staff होते है तो जो उसको Carry दरवारा है उसको क्या बात रही है Staffman Staffman की क्या instructions होनी चाहिए जब हम use कर रहे हैं हम बॉले दोस्ट रवे कर रहे हैं Labeling Instrument की से तो सबसे पहले बात करते हैं Staffman के लिए क्या instructions ज़रूरी है ठीक है जी Labeling Staff should be Hand Vertically and Upright तो इसका मतलब केहने जो हमारी staff है उसको हम क्या करते हैं एक Vertically position पे Hand करके रखते हैं उसको एक Right Up करके रखते हैं ताकि जो हमारा Telescope है उसको अच्छे से जया किया जासके Boxing की जब के Telescope से staff कर ठीक है जी सबसे पहले instruction क्या है Staffman के लिए जी लिए लेलग कर जीए Always वेंड़ा, Speker लिए से आद for dólar क्युंट से लेलगी सद सेइं करड़ नाग. लेलग रड़ झाएं सबसे हैं लब इजालब करण상 सुद क की इस झेला इसा छिए पन्न रचका है और के इंस्ट्रक्शन से रहेगी स्टाफ मैंट के लिए जो हमारा स्टाफ है लेवलिंग स्टाफ रहते हैं उनको एक वर्टिकली पूजिशन पर खाल करके रखना होता है और उसको राइट रखना होता है ताकि जो हमारा टैलिश को उसकी जो फॉक्सिंग है वो अच्छे से और एकुरेंटि हम कर सके हैं की फीक साफ मैं पि assertions चाहिए और उसके लवार का बतता लैवनिग स्ट्रक्शन स्टमें और से ब्रांट किसी प्रांट मैं हमें स्टा करना चाहिए दफ जो स्टाफ है उसको क्याफि पलेश ह situations चाहिए ले लेडिश करना चाहिए जफ्सद्श करेंगे स्टाफ को प्लेश करेंगे इन्सक्शन जूरी है एक स्टाफ में के लिए उसके बाद हम पारकें केस ओप टैलिस्कोफिक स्टाफ दा लेफ शुड़ी स्ट्रेस्ट फुली तो इसका मतलब क्या है अगर हम उसको स्ट्रेस्ट करेंगे तो उसकी जो पुजेशंस है वह से उसमें मांकि हुए है वह अच्छे से हमने सारी के साइन हैंगी स्ट्रेट्व रहेंगी ट्kelिया क्या है जلف ची शूरा धाने एक स्टाफ में के लिए अंस्ट हमरें को फक्रें मैं सो और दकटर चरुपएंत्य टो को in case of telescopic star in case of telescopic star and the lens should be the lens should be stretched the lens should be stretched the lens should be stretched stretch fully okay so this is the one that you have to do it so telescopic star in the lens should be fully stretched because this is a folding our staff is still telescopic star okay after we have instructions after we have to do the instructions we have to do the instructions every time को यह स्टाफ की तो उसमें जो हमारा बॉटल पाट रहता है तो उसमें क्या रहता है जो आज जो पॉइल हुजआती है तो इसके साथ क्या होती है और अज़ाती है कि वजह से उसको क्या कर ना चाहिए क्योंकि अच्छा से जो वीजिबिलिटी है जा हमारी जो पॉइंस है जा हमारी ग्रेविशन सब्कड होती है वो अच्छा से वीजिबल रहे तो यह भी एक इंस्ट्रॉक्शन रही की स्टाफ मैं के लिए जो वहां पर उसको कहके हैं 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 कियो हुए है ठीक है जी तो है जो दो मैं जो वीजिब avis और दो प्रोफ श्रॉक्वशेगे 真 सक्य। श्रॉक्शने खड़े लिए यह तुटिए ऐस निजिब इंस है जुटी ट ब्राफ from underneath at the bottom underneath so that there should be no mud sticking, that so that there should be no so that there should be no mud sticking mud sticking को ज्वह जरूरी रहती है कि लिए जब हम कोई लापनिंग इस्टुमेंट को यूज कर रहे हैं तो स्टाफमें के लिए हमारे स्टाफ के रिगारी बाते द्हां रही है उसके बार अचैन पॉइंट स्लेक्षिट इस्टेबल कोईंट अगर हम स्लेक्ट करते हैं कि जो हुमार तो इसके बाद भी नहीं पॉजिशन भी तो लेकि जाने पड़े, तो वो क्वाइट जो हमने स्लेक्ट करना है, वो एक फर्म क्वाइट होना चाहिए और एक स्टेबल क्वाइट होना चाहिए ठीके जी, तो यह बात भी धना लगनी है, एक स्टाफ मैंन को ताकि जो ग्रैड आट यह दो पर एक स्टेबल करीज स्टाफ मां पेल की जाएगे, तो अलेक्वाइट नहीं की तो लेकित आट को शक्वाइट, ट्लुट स्टेबल क्वाइट होना चाहिए जो भी न्यू पीजिशन पे को नहाँ हुआढ पेलकी जाये, एक स्टेशन के का लिएक स्टाब इ तो एक जो वहाँ पे है तो हमारा पॉइंट चोहना चाहिए फर्मोर स्टेबल होना चाहिए ठीक है जी और क्या इंस्ट्रक्शन रहींगी स्टाफ मैंन के लिए दो के वाइब करेंगे फॉल्ड करेंगे उस्को अच्छेजिए करेंगे जैटी क्या करेंगे लो यह बाट है क्शो डिखे फोल करेंगे जो इए इए गी किंस एगी स्टाफ मैंगे लिए एके जी जी वाइज पोलिंगो लिखे की लिखे की यह है I am closing the folding stuff so that the folded pieces do not fall the folded pieces do not fall the folded pieces do not fall due to gravity but folded gently द्धूआ द्धी है एक और इंटली पुझे बाद भात भी निया एक इंस्ट्रक्टर चिए फिरे जो बाति है नो इंस्ट्रक्शन्स है वो ज्रूरी रहती है regarding the survey of the labeling or use during the use of the learning instruments because swing the star forward and backward to record the lowest rating so yeh paas bhi hana is being the swing the star forward and backward star forward and backward forward and and backward backward to record the lowest reading to record the lowest readings and the staff man who want to help us directly and work with the staff should be placed on a stable ground stable ground place and the staff should be placed to be placed on a stable ground अगर हम तेलेस्कोपी स्टाफ यूज कर रहें तो इसकी जो फोल्डिंग स्टाफ रहता है तो इसकी जो लेंथ है वो फुली स्टेश करेंगे तभी सारी सारी जो ग्याटुईएशन से हैं वह हम फोक्स कर पाएंगे तो मट्स्टिकिंग की वजय से क्या हुद है जो हमारी ग्राइशिंस है वो हमें फोक्स नहीं कीगा सकती तो इसलिए जब भी हम नहीं पर अगर हम प्लेस करेंगे हमारे स्टाफ को तो उसको क्या करना पड़ेगा उसको अच्छे से क्लीन करना पड़ेगा जो यह भी एक इसलिए अगर प्लोजिंग की वजय से क्या होगा वह नीचे आइगल उसकी वजय से क्या होगा वह अच्छे से जो पीसिस हैं वह क्या को सकते हैं तो इसलिए अगर कि स्टाफ को तर्वर्ड एन बेक्वड तो रिखोड लो इस तो अमें क्या है नियुक्ष में निकी वह जुन रहती है कि हमारे स्टाफ में पोली इंस्रॉक्शन बहुत जूड़े रखी है तो अगर हम बात करें को लिए इंस्ट्रुक्शन पोर रैवल मैं पूर अब करें नजो हम एए बहुत सारी जो पॉइंक्स हैं। कि लैवलर भी भोड सारीी करती है पर बहुत सारी छीज지 जो फौर डिपेंट करती है तो ओक्राइय फ Libra करता है पोसको क्या करता है एक स्टाफ्मैन को गाइड करने वाला काम किसका है एक Libra के रह थो साहिए साही बात Prechlag इसे रो है दोा ग łatग कुंने है उसको इंस्टर्प्शं से हैं वह पता हुने चाहिए, और जब लावएं कि बाता के बाते है वह natural भाट रहती हुए बहुत इंम्पन के रहती है कि जो एब काल लॉप करने जो अधर है गधल धर Patient करना होता है ऊप्ज़र्ब करना रहुता है, यह उधिस पन हम्धारीय ए लवास है था、 अच्छे दल कारेंगे हम एक levelman की duty रहती है ताकि जो हमारा Level-Tele स्वेक्षज रहती है कोई भी level बытारे चुनन कीरों सब्सेक्षण करना की कि लेवन Wonderful Week अगर हमारे जो बबल है सने पैजिक हो चानला है, अगर और मैंस कर सकते हैं, अगर हम बात करें na instruction ौर Edwards मैं क्या instruction हमें हना होना चाहिए, ज़िशूे क्र ओर आपि काम कर रहे एक तुर। हम कम कर रहे हैं तो बात कर रिम स्पार्विश ध्यूंस ङाँ में जुब यू ऐन करेंगे बैंशमार्क घूए तो पितने कभी अगर मेरा फ़्लबंद्र सुफ फ्लबं॥ सरवे तो वह फर्म पॉईन पर हमारा जो हमरा काम हो खत्म होगा। चाहला packing on तुम्हारा पॉइंट जासे स्टार्ट किया है तो हम वहीं पॉइंट पे आके नाम का रहें ठीके तुई भी एक लेवल मैंट पे जरूरी बाते रहती है ठीके तुश्के पास बाते लेवलिंग शुट भी ता लेवलिंग शुट भी स्टार्टेड प्रॉम लेवलिंग श्टी कि बीपने माख और लेवलिंग वे mig झाते लेवलिंग झाते लेवलिग टो फाते लेव झात प्रॉम इफंवार छौन अपर दोटम का । कि अप्टर डेंगे हम एक फर्म पॉइंट पे तो यह बात आपने यहां पे अप्टर डेंगे तो जब हुमारा आखरी जो हुमारा लास्ट काम रहेगा तो वहां पे हमका फर्म पॉइंट कैप्टर देंगे हुमारे लेवलिंग जो है उसका काम है हुम फिनिस करेंगे ठीके उसके बाद हम बतार लेवल छुद भी सेट अप है अप्रोप्सिमेटली मिडवे बिट्वें दा तू एंड्स कॉइंट तो यह बात नहीं तो लेवल है हमेशा हुमने सेट अप करना है बिट्वीं दा जो बिट्वीं बाल एंड समस्ट के बीच में हमारा का ऐmusic layer डप को अग्यें वहीं बाद धीजिन करना हो कि यह बाक टो जानी बहुत जुरूरे है प्टकर जीनिजों ल्ग्यार कि डाम शुट भी सेटाप between set up midway between approximately midway between two end points तो end points, ठीके जी, दो end points के मिद्वें हमारा तो लेवल है हम दे setup करना है, ये बास भी लेवल बैट को अच्छे से पता होने चाहिए, ठीके जी, between two end points so as to avoid any error, so as to avoid any error due to imperfect adjustment of the instrument, imperfect adjustment of the instrument, imperfect adjustment of the instrument, एके जी, बास भी लेवल है, तो लेवल है, तो हमने setup करना, approximately midway between the two end points so as to avoid the errors, errors, तो errors किया है, क्योंकि imperfect adjustment हो जाती कई बार हमारे instruments की, तो उसके वज़े से error हैंगे, तो अगर हम level को two end points के बीच में setup करेंगे, तो accurate basis है, तो जो error है उसको minimize किया जाता है, ठीके जी, पिछली level man के लिए instructions रहती है, अगर हम next बात करें, और क्या level man को बाते हैं तो जिलूरी है, ठीके जी, it should be set up firmly into the ground and it should not be too high or too low, ठीके जी, हमें हमने इसकी जो position है वो हमने place करनी है किसी एक firm ground way, ठीके जी, ये बात भी हमें ध्यानक नहीं होती है, एक level as a level man, ठीके जी, तो ये बात हम रिखेंगे, it should, it should be set, it should be set firmly on ground, on ground and should not be not too high into ground and should not and should not be too high, be too high and too low, ठीके जी, ये बात भी जहानक नहीं है, और next हम बात करें level man, as a level man और क्या बाते हमें ध्यान रखनी है, after the level is set and temporary adjustment done, the telescope should be directed towards the staff and that staff should be brought in line with vertical hairs by gently taping the telescope using clean and allow slow motion screw, तो हम बारा जब हमने level को set कर दिया और instrument जो है, और temporary adjustment हमने कर दी है, तो उसके बाद जो हमारा telescope रहेगा उसको क्या करना है, towards the staff हमने क्या करना है, तो जो है, प्रोश हेर जो हमारी after the level is set and temporary adjustment, temporary adjustment done, adjustment done, जो हमने जो हमने कर रहे हैं, जो हमारा level है उसको set up करते हैं, एक रेक्रेट ब्रे से, तो क्या होगा, the telescope should be directed, the telescope should be directed towards the staff, directed towards the staff and the staff should be brought in line and the staff is brought in line, brought in line with vertical hair by gently taping, by vertical hair, by gently taping by gently taping the telescope or using clamp, the telescope and by using clamp and slow motion screw, clamp and slow motion screw, as a leveler, हमारी important duty रहती है, तो क्या है, जब हमने set up कर लिया है, एक level को हमने telescope को, एक level instrument को हमने कर लिया set कर लिया और उसकी temporary adjustment भी अगर हमने अच्छी से accurate basis कर लिए तो तो telescope रहेगा उसको क्या करेंगे, तो प्रोटीन लाइन, जो स्टार्फ एक लाइन में लेकिया रहा है, तो कि उसकी जो position है, आगे पीछे जो हो सकती है, ठीक है तो उसको स्टार्फ एक लाइन में रहेंगे by vertical hairs, ठीक है, तो vertical hairs को देखते हुए, जो हमारे object class रहता है, तो उसकी वज़े से हम देखेंगे जो हमारा स्टार्फ एक accurate line होई है, इदा नहीं है, अगर नहीं है तो उसको हम क्या करेंगे लेके आएंगे, और by vertical hair, और by taping the telescope, तो telescope को taping लेके भी हम उसको focusing करेंगे और by the clamp की help से the slow motion, जो screw है, उनकी help से हम kept करेंगे, जो हमारा staff एक accurate line उसको ले आने की जो है, यहां पर instructions रहती है, तो उसके बाद क्या हुए, तो हमारी एक level man है, तो इसके लिए level man बोजी duties रहती है, एक level को bench mark से हमारा जो leveling है start करना, और उसको approximately जो हमारा level है, उसको set करना, mid way between the who and points ऐसे क्या होगा, जो हमारे instruments में error आती है, तिकि उसको काफी हंतक्या कर सकते है, eliminate किया जा सकता है, तिकि तो यह बाती है, सारी दोंतर एक instructions रहत एक level man के लिए जब हम leveling instruments के use कर रहे होते हैं, तिकि जी, और क्या बाती है, वो भी हमने points करते हैं, समझेंगे, तो he should direct the star man to waves, the star to make, the star vertical, तो जो हमारा star man है, उसको क्मांड देगा, और जो star man है, उसको क्मांड देते ही, उस star man ब्या कर देगा, उसकी जो sign होंगे sign के coding, हमारी स्टार्फ मेंदृ स्कों एक्जैक्त वूर्टिकली वो है घए ड़ेगा ठीक है हो ilsक बॉक्ति इस थिस फिर्ट करेंगा और अपउर अप्राइट रखेगा यहां लाट मेंड वहhst व्र मंद यह श्रेक्शं रहती है हमारे स्टार और हुआं से लिए ले इस्टी चुल डियरेक्ट दा-फ़े बिबाइ ताम मैं निकिक्श्ट मइन पो भी डाएक्श्ट रोइट तरनिंग का पान किसका है कि लाइवेट मैंन का है डिक्श्ट रसाम मैं डूष साफ नुवेव तर नुवेव बंब stop is to make the stop vertical is to make the stop vertical ये बार भी आपने नहीं रखने लखने और क्या points नहींगे हमारे जो development है उसके उसके instructions रही ये भी वो जो रही है before taking radius है say that the bubble should be in the center before taking any type of reading the bubbles taking in the center ये बढ़ी बाद रहेगी तो बहुत सारी जो वही जो center में लेगे तो इसकी screw के screw की नेरे से screw होएंगे उसकी हाल से center में लेका हैंगे इस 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 से क्या होगा वाइक एकुरूट बेस पर जो भी हमारे अप्लियक करेंगे रिकॉर्ट करने हैं इस्टूमेंट नहीं रखना चाहिए यह भी हमारे के बाते हैं जो एक बाती है जो ऐसे में ध्यां रखनी होती है में जो हमने ध्यां रखनी होते हैं तो हम principles किया है instructions for the stuff man and instructions for the level man तो नेक्स हम बात करेंगे हमारे जो लैवल बुक क्या है तिक जी और जो रोड्यूस, रेडक्शन और लैवल बुक क्या रहती है इसके बारे में जानेंगे नेक्स रेक्चर में